दोस्तों, आप देख रहे हैं विनय 101 न्यूज। आप लोग को मैं बता रहा हूं कि मनीष कश्यप, हाँ दोस्तों सही सुना आपने, मनीष कश्यप बिहार में बेतिया में जब आए तो किस तरह से लोग फूल बरसाए, आप लोग ने देखा होगा। और इस वीडियो को देखिए, की ओर से देखिए कि ऐसे इंसान के लिए लोग किस तरह से अपना प्यार निछावर किए और बेतिया कोर्ट ने यह साबित कर दिया कि बिहार का बेटा गलती कुछ नहीं किया था। और ये चीज़ें जो है बेतिया कोर्ट ने साफ कर दिया कि बिहार का बेटा बिहार में ही रहेगा। और ये जो चीज़ें हैं सबसे बड़ी होती है कि कोर्ट का अधिकारी जो है ये निर्णय ले ले किसी बिहार के बेटा के बारे में। तो आप लोगों को कैसा लग रहा है जब मनीष कश्यप बिहार में ही रहेंगे और बिहार से जब निकलेंगे तो जो पत्रकारिता है वो परम सीमा पर चली जाएगी, जो शेर की तरह गरजेंगे और अपने लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए, सड़कों के लिए और भ्रष्ट अधिकारियों के लिए जब आवाज़ उठाएंगे तो उसका पहल क्या होगा। सोचिए आप लोग, एसपी और डीएसपी की हालत क्या होने वाली है, यूनिवर्सिटी का हालत क्या होने वाली है, हर चीज़ों का हालत बिगड़ने वाली है। दोस्तों, मनीष कश्यप जब बिहार से, बिहार का बेटा कोर्ट से बाहर निकलेगा, जेल से बाहर निकलेगा, तो सोचिए कि वो बेटा क्या करेगा। जितने भी अधिकारी, भ्रष्ट अधिकारी हैं, उसका हालत क्या करेगा। दोस्तों, मनीष कश्यप के दिल में हर बिहारी नौजुवक के लिए सराखों पे बिठाया है और दिल में बसा हुआ है। अब जानते हैं नौजुवक कौन? वो नौजुवक जो नौकरी के लिए दर दर भटक रहा है, वो लोग जो बिहार से बाहर जाकर नौकरी करने पर मजबूर हैं, ऐसे लोग मनीष कश्यप को याद कर रहे हैं कि कब वो मनीष कश्यप जेल से बाहर निकलेगा और हम लोगों के लिए आवाज़ उठाएगा। ये नौजुवक लोग किसी चीज़ों का भूखा नहीं होता है, लेकिन अपने अधिकार का भूखा होता है। जब अधिकार नहीं मिलता तो मनीष कश्यप जैसे इंसान याद आते हैं। आप लोग को बता दो कि मनीष कश्यप जेल से बहुत ही जल्द बाहर निकलने वाले हैं, उनका अपडेट आ चुका है और ये चौदह दिन के हिरासत के बाद हो सकता है कि वो बेल पे छूट जाए। तो चलिए, आप लोगों को मेरा चैनल में अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और इसी तरह से नया अपडेट लेने के लिए धन्यवाद आप लोगों को। और आइए नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं।